नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम इस वीडियो में देखेंगे आपका क्लास 10 मैथ्स में जो आपका चैप्टर नंबर 5 चल रहा है, that is AP Arithmetic Progression. इसमें हम लोग एक्सरसाइज 5.2, अ, 5.3 कर रहे थे और इसमें हम क्वेश्चन नंबर 3 कर रहे हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 में 10 पार्ट है, तो मैं पिछली वीडियो में आपको 4 पार्ट बता चुका हूं, first, second, third and fourth. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज आप वो वीडियो जरूर देखें ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन 100% समझ में आ जाए। ठीक है, और चलिए इस वीडियो में ले रहे हैं हम फिफ्थ पार्ट और सिक्स पार्ट लेते हैं। ठीक है, कितने पार्ट हैं क्वेश्चन नंबर 3 में? देयर आर 10 पार्ट। 4 पार्ट मैं बता चुका हूं, अब ये फिफ्थ और सिक्स पार्ट करा रहे हैं। क्लियर है? तो देखिए समझते हैं कि इन, इन एन AP, किसी AP में क्या दे रखा है, गिवन है d इक्वल टू 5, यानी कि आपको कॉमन डिफरेंस पता है किसी AP का 5 है। एंड एस नाइन, एस मतलब क्या होता है, सम ऑफ। ठीक है, किसका sum of 9 term, N nine मतलब 9 टर्म का सम कितना आ रहा, 75 दिया हुआ है। Then find the value of A, आपको ए निकालना है, A means first term and A nine, A nine मतलब नाइन्थ वाला टर्म। ठीक है, तो कोई भी टर्म पूछ ले, मैंने कहा second term, third, fourth, fifth, eighth, nine, ten, twelve, twenty five, thirty, thirty five, कोई भी टर्म पूछ ले, हमें क्या पता होना चाहिए, ए, ए मतलब first term and D, D मतलब कॉमन डिफरेंस। तो कॉमन डिफरेंस तो ऑलरेडी हमको मालूम है भाई, आपको अच्छी तरह से पता होगा कि ए नाइन को क्या लिख सकते हैं हम, ए नाइन को लिख सकते हैं हम क्या, ए प्लस एट डी। क्या लिख सकते हैं ए नाइन को, ए प्लस एट डी लिख सकते हैं according to this formula, A N equal to A plus N minus one into D. इसके अकॉर्डिंग भी हम बोल सकते हैं। अगर एन की जगह अगर 9 रख दो, अगर आप रखिए 9, तो A plus nine minus one eight D आपको अच्छी तरह से मालूम है ये होता है। ये हम एक्सरसाइज 5.1 में भी इस तरह की चीजें पढ़ के पढ़ चुके हैं कि ए नाइन को हम शॉर्ट में ही लिख सकते हैं, और एक्सरसाइज 5.2 में मैंने ये वाला फॉर्मूला डिस्कस कर रखा पूरा अच्छी तरह से। ठीक, तो चलिए करते हैं शुरू कि हमको ए कहां से मिलेगा। तो देखिए हमको इंफॉर्मेशन में केवल एस नाइन है, यानी कि सम ऑफ 9 टर्म। तो आपको बता रखा है मैंने फॉर्मूला, अगर आप देखें, ठीक है, कौन सा formula, sum of n term. ठीक है, फॉर्मूला है सम ऑफ एन टर्म का फॉर्मूला है जी। ध्यान से देखिए formula S N equal to होता है N by two and bracket में two A plus N minus one into D, ये होता है जी फॉर्मूला। ठीक है, किसका, एस एन, एन मतलब एन टर्म, जितने टर्म्स होंगे, ठीक है, किसी AP में। तो सम ऑफ एन टर्म का फॉर्मूला ये है, N number of terms, A first term, D क्या है, कॉमन डिफरेंस। ये तो मैंने फॉर्मूला लिख दिया। अब आपको क्या दे रखा है, एस नाइन दे रखा आपको, एस नाइन दे रखा आपको कितना, 75, यानी कि सम ऑफ 9 टर्म, यानी कि एन की जगह क्या है देखिए 9 है, तो इस फॉर्मूले को रख दीजिए एन, एन अपॉन टू, यानी कि नाइन अपॉन टू, ब्रैकेट में देखिए टू ए, ए का वैल्यू हमको मालूम नहीं है, यहाँ पे एन, एन की जगह क्या रखेंगे नाइन, नाइन माइनस वन, और डी, डी का वैल्यू देखिए पता है कितना है फाइव, रख दीजिए फाइव इंटू में, ठीक है जी, सेवेंटी फाइव, ये आपका सेवेंटी फाइव है। यहां तक क्लियर है। एस नाइन की जगह ये फॉर्मूला पुट कर दिया, अब एन की जगह नाइन रख दिया, डी की जगह फाइव रख दिया, ए मालूम नहीं है। अब आपको कैलकुलेशन करना है इसको, देखिए नाइन अपॉन टू, ध्यान से देखिए कैलकुलेट कैसे कर रहा हूँ, two A plus nine minus four करेंगे दैट इज आपका आ गया एट, एट इंटू फाइव बचा। यहां तक समझ में आ रही बातें। चलिए तो नाइन अपॉन टू, चलिए ऐसे रहने दे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहां बचा आपका two A plus eight five जा, एट फाइव जा फोर्टी इक्वल टू सेवेंटी फाइव। यहां तक भी डन हो गया। आई होप आपको मेरी बातें समझ में आ रहा होगा यहां तक, ठीक है जी। तो नाइन अपॉन टू, इनमें चाहे तो आप टू कॉमन ले लें, ठीक है, क्या कॉमन ले लें, टू। देखिए टू यहां भी है यहां भी है, तो टू कॉमन आ गया, यहां बचा ए और यहां बचा ट्वेंटी, क्योंकि ट्वेंटी टू जो फोर्टी होता है। डन। देखिए अपनी अपनी कैलकुलेशन होती है यहाँ से। कई स्टूडेंट क्या करते हैं, टू को ये डिवाइड में यहाँ इंटू में ले जाएंगे और नाइन को कहाँ ले आएंगे, अपॉन में ले आएंगे। सीधा भी कर सकते हैं ऐसे, या मैंने सबसे बढ़िया लिया टू कॉमन ले लिया, तब इससे क्या होगा, टू से टू क्या हो जाएगा आपका, कैंसिल हो जाएगा। समझ में आ रही बातें क्या बोल रहा हूं मैं, कैसे भी कर सकते हो, अपनी अपनी कैलकुलेशन होती है। तो अब आप क्या करोगे, अब नाइन को नाइन बचाना या ऐसा बचाना नाइन, आप चाहे तो अंदर मल्टीप्लाई कर दो नाइन की, आप चाहे तो अंदर मल्टीप्लाई कर दे या नाइन को सीधा अपॉन में डाल दो, यानी कि A plus twenty equal to seventy five upon में क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। ऐसे भी आप कर सकते हो, अपनी अपनी कैलकुलेशन होती है। मैंने कहा तो ए इक्वल टू कितना आ गया, seventy five upon nine minus twenty. अब देखिए ये चीज जो है वैसे कैंसिल हो जाएगी, सेवेंटी फाइव अपॉन नाइन को अगर आप कैंसिल करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा। किससे कैंसिल हो जाएगा ये, थ्री से कैंसिल हो जाएगा आराम से। थोड़ा छोटा कर दो अगर कर सकते हो तो कर देना चाहिए, ठीक है। वैसे यहीं पे काट देते, यहाँ पे नहीं काटा तो यहाँ काट लेते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। थ्री से कट कर रहा हूँ मैं, थ्री टू जा सिक्स, आ रही बात सच में, कैरी वन यानी कि फिफ्टीन हो गया, एंड थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन। तो देखिए कट गया ना, यही मैं बोल रहा हूँ कि कट अगर हो रहा है तो कट कर दीजिए। तो twenty five upon three minus का ट्वेंटी, आप एलसीएम ले लो, यहाँ नीचे वन ले लीजिए सपोर्ट के लिए, तो थ्री आ गया एलसीएम, यहाँ हो गया ट्वेंटी फाइव माइनस थ्री ट्वेंटी जा सिक्सटी हो गया। तो अगर आप ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटी कर देंगे, ठीक है, तो कितना बचा देखिए, माइनस कर सकते हैं आप बढ़िया करके, तो ये बचा टेन माइनस फाइव करेंगे फाइव आ गया, यहाँ बचा फाइव, फाइव माइनस टू करेंगे दैट इज थ्री आ गया, तो आ गया माइनस का आएगा क्योंकि सिक्सटी बड़ी डिजिट है। तो ए का वैल्यू आ गया आपका, यानी कि फर्स्ट टर्म आ गया आपका minus thirty five upon three, this is first term. तो एक चीज तो निकल के आ गई, देखिए कितनी कैलकुलेशन करनी पड़ी आपको दिख रहा होगा एक को निकालने के लिए। तो किससे निकलेगा, इस फॉर्मूले से निकलेगा। ये इंफॉर्मेशन मालूम है ना हमें एस नाइन यानी कि सम ऑफ नाइन टर्म, तो यहीं से आप ए निकाल देंगे। क्लियर हो गया, ए आ गया आपका माइनस का थर्टी फाइव अपॉन थ्री।
तो अब आराम से क्या निकल जाएगा आपका, ए नाइन भी निकल जाएगा, ठीक है। क्या निकल जाएगा, ए नाइन। तो यहीं पे निकाल लेते हैं साइड में ए नाइन यानी कि नाइन्थ टर्म, ठीक है। तो क्या होगा, ए प्लस एट डी हो जाएगा, सिंपल सी बात है। ए, ए का वैल्यू आपने अभी निकाला माइनस का थर्टी फाइव अपॉन थ्री, अभी निकाल रखा ना, इसको रख दीजिए यहाँ पे ए का वैल्यू माइनस का thirty five upon three and plus eight into D. D का वैल्यू कितना है जी, फाइव चला आ रहा है, देखिए डी का वैल्यू गिवन है दैट इज फाइव आप बोल सकते हो, ठीक है। अब इसको आपने सॉल्व करना है, तो minus thirty five upon three plus eight five जा कितना हो गया, फोर्टी हो गया, इक्वल टू एलसीएम क्या आ रहा है इनका, थ्री एलसीएम आ रहा, माइनस का थर्टी फाइव प्लस फोर्टी थ्री जा करेंगे दैट इज वन ट्वेंटी, ठीक है जी भाई, थ्री जीरो का जीरो, थ्री फोर जा ट्वेल्व। अब वन ट्वेंटी प्लस का ये माइनस का, तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ten minus five that is five, यहाँ बचा कितना वन, यानी कि इलेवन हो गया, eleven minus three that is eight, तो एट्टी फाइव अपॉन थ्री हो गया आपका ए नाइन, यानी कि नाइन्थ वाला टर्म आपने निकाल लिया, ठीक है। तो आप बोलोगे हैंस या सो जो भी आप बोलोगे, ए, ए का वैल्यू तो आ गया था minus thirty five upon three, ये जो निकाला, एंड दूसरा हो गया था ए नाइन, ठीक है। ए नाइन कितना आया, एटी फाइव अपॉन थ्री हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये कौन सा क्वेश्चन कर लिया, फिफ्थ पार्ट इसका कर लिया, ठीक है। आइए बात समझ में, चलिए बढ़ते हैं सिक्स पार्ट की और। तो चलिए ये आपका सिक्स पार्ट है, ठीक है। यहाँ से हमने नोट कर लिया, ये सिक्स पार्ट आपका इधर से आप देख सकते हैं। गिवन में आपको ए दे रखा है, ए मतलब फर्स्ट टर्म आपको AP का दिया हुआ है, डी कॉमन डिफरेंस दिया हुआ है एट, एस एन, अब एन मालूम नहीं है, यानी कि सम ऑफ एन टर्म दे रखा है नाइनटी, क्लियर, कितना दे रखा है नाइनटी। तो यही एन निकालने के लिए बोल रहा है, फाइंड एन, एन निकालो और साथ में क्या भी निकालो, ए एन, ए एन मतलब nth term भी निकालो। तो ए एन का तो आपको अभी फॉर्मूला बताया, ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो ए आपको ये तो ए और डी पता होना चाहिए, तो ए और डी तो ऑलरेडी मालूम है, अच्छी बात है। क्या पता होना चाहिए, एन, तो यानी कि सब कुछ इसी पर रखा हुआ, एन पे रखा हुआ, तो एन निकालते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने नोट किया हुआ, जो निकालने उनको मैंने क्वेश्चन मार्क कर दिया, यानी कि ये चीज हमें फाइंड करनी है। तो देखिए अभी आपको फॉर्मूला बताया कि एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन बाई टू, ठीक है जी, ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. आपको अच्छी तरीके से ये फॉर्मूला याद हो गया होगा पिछले क्वेश्चन से, ठीक है। चलिए तो आपको एस एन दे रखा, आपको एस एन कितना दे रखा, आपको एस एन दे रखा आपको नाइनटी, एस एन का वैल्यू ये रख दीजिए, ठीक है। तो एन अपॉन टू इधर two A plus N minus one into D, फिलहाल अभी पूरा पूरा मैंने फॉर्मूला पुट कर दिया और इक्वल टू क्या दे रखा है नाइनटी दिया हुआ है। डन है बात, ये आपका फॉर्मूला है, ध्यान रखना, सिंस लिख दीजिए, ठीक है। तो आपको ये गिवन है, ये क्या था आपका गिवन था, यानी कि एस एन यानी कि सम ऑफ एन टर्म 90 था, एस एन का वैल्यू रख दो, इधर 90 चल रहा है। अब एन, एन का वैल्यू तो निकालना है, एन तो मालूम ही नहीं है, टू ए, ए का वैल्यू कितना है देखिए टू है, रख दीजिए यहाँ पे, प्लेस कर दो। यहाँ पे n minus one into D, और डी का वैल्यू कितना देखिए एट है, तो डी का वैल्यू पता है, रख दीजिए, जो वैल्यू पता है उसको रख दो, ठीक है। तो एन अपॉन टू आप देखेंगे इधर मल्टीप्लाई टू टू जा फोर करेंगे plus n minus one into eight, यानी कि एट के आप अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो that is eight n, eight one जा एट, माइनस का हो जाएगा, ध्यान रखना किसका हो जाएगा माइनस, क्योंकि plus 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 and plus minus minus, this is equal to ninety. यहाँ तक डन हो गई बातें, यहाँ तक अच्छी तरह से समझ में आ रही होगी कैलकुलेशन, सिंपल कैलकुलेशन है एन अपॉन टू। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एट एन प्लस का है और फोर माइनस एट करेंगे तो माइनस का फोर बचेगा। ध्यान रखना कई स्टूडेंट जो है एट एन को फोर के साथ ऐड कर देते हैं, नहीं, ये इसके साथ एन है, इस इनके साथ एन नहीं है। तो आपको पता है एल्जेब्रा में लाइक टर्म ऐड होते हैं और लाइक टर्म ही सब्ट्रैक्ट होते हैं। लाइक मतलब एक जैसे, जैसे ये फोर है ये एट है, तो ये डिजिट है, फोर है एट, तो फोर माइनस एट माइनस का फोर बचा, जबकि इसके साथ एन आर का पीछे, तो एट एन चुपचाप लिख दिया ऐसे इक्वल टू नाइनटी। यहाँ तक डन है बात। अब देखिए आप चाहें तो इनमें कॉमन क्या ले लीजिए, टू कॉमन ले लीजिए, इनमें वैसे आ तो फोर रहा है कॉमन, ठीक है, फोर ले लो, चलो कॉमन एन अपॉन टू, इनमें फोर ले लो कॉमन, सीधा फोर कॉमन आ गया। यहाँ क्या बचा आपका, यहाँ बचा फोर टू जा एट, ठीक है, टू बचा माइनस यहाँ वन बचा, क्योंकि फोर वन जा फोर होता है, इक्वल टू नाइनटी चल रहा है। इसको आप कट कर दें, यानी कि टू टू जा फोर कर दे इसे, ठीक है। इधर ये आप बचा टू एन, क्या बचा आपका टू एन ब्रैकेट में two n minus one equal to ninety, यहाँ तक डन। अच्छा इस टू को अपॉन में डाल दो उधर, केवल एन छोड़ दो यहाँ, यानी कि two n minus one equal to ninety upon, ये टू अपॉन में आ गया, इसे कट कर लेंगे आप बढ़िया करके, ठीक है। यहाँ इसको कट कर लीजिए, टू नाइन्टी जा फोर्टी फाइव, यानी कि टू फोर जा एट एंड टू फाइव जा टेन। इस एन के अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो टू एन इंटू एन कितना हो जाएगा एन स्क्वायर, यानी कि two n square plus minus minus n के इंटू वन से करेंगे एन आ जाएगा इक्वल टू फोर्टी फाइव चला आ रहा है, ठीक है। चलिए तो two n square minus n forty five को ले आएंगे, माइनस का फोर्टी फाइव हो गया इक्वल टू जीरो। अब जरा गौर से देखिए, two n square minus n minus forty five equal to zero, ये क्या बन गई आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। कैसी इक्वेशन बन गई मैं बता रहा हूं आपकी, ये बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे सॉल्व करते हैं, आपने ये नाइन्थ में भी बढ़िया करके पढ़ा हुआ है और नाइन्थ में दूर मत जाओ टेंथ में भी पढ़ा हुआ, फोर्थ चैप्टर में, ठीक है। स्पेशल चैप्टर का नाम है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। आपको पता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। तो सबसे सरल मेथड तो है फैक्टराइजेशन मेथड, फिर एक और था कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, और एक और था कौन सा क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड। तो आप चाहे तो फार्मूला मेथड लगा सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, सबसे सरल है फार्मूला मेथड, या आप चाहें तो फैक्टराइजेशन मेथड से कर सकते हैं, यानी कि फैक्टर निकाल के इसके वैल्यू हम निकाल सकते हैं। बस इतना है, एन हो गया, वहां पे आपने एक्स में पढ़ा होगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। तो वेरिएबल कुछ भी हो सकता है, एक्स हो सकता है, Y, Z, S, T, N हो सकता है, एम हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फैक्टराइजेशन से कर लो, जैसा आपकी मर्जी, आप चाहो तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से कर लो। तो आपको पता है टू की इंटू किससे होती है, इसकी इंटू यहाँ होगी पहले माइनस फोर्टी फाइव से, यानी कि टू की इंटू माइनस फोर्टी फाइव से हो गए तो कितना आएगा आपका, माइनस का नाइन्टी आ जाएगा। अब इस माइनस नाइन्टी के ऐसे फैक्टर करने हैं आपको क्या कि ऐसे दो फैक्टर करने, क्योंकि क्वाड्रेटिक का मतलब दो सौ होता है, इसकी डिग्री टू होती है, देखिए मैक्सिमम पावर टू है, तो इसलिए इसके दो फैक्टर करने हैं और ऐसे फैक्टर करने हैं कि अगर उनको मैं ऐड करूं तो क्या आना चाहिए, माइनस का वन, इनके आगे कुछ नहीं है मतलब वन है, ठीक है। तो नाइन्टी के क्या ऐसे फैक्टर होंगे, ठीक है, नाइन्टी के दो फैक्टर ऐसे क्या होंगे, तो हमने कहा सिंपल टेन इंटू नाइन कर दो, क्या कर दो, टेन इंटू नाइन कर दो, ठीक है, क्योंकि टेन इंटू नाइन करेंगे तो नाइन्टी हो जाएगा, और टेन में से टेन में से minus sorry minus ten plus nine करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का वन आ जाएगा। देखिए माइनस का वन चाहिए ना मुझे, तो इसके फैक्टर क्या कर दिया मैंने, इसके फैक्टर कर दिए, देखिए मैंने टेन इंटू कितना कर दिया, माइनस का नाइन कर दिया, ठीक है, टेन इंटू माइनस का नाइन यानी कि माइनस का नाइन्टी हो रहा, और अगर मैं टेन माइनस नाइन करूंगा यानी कि ऐड करूंगा, बात एक ही है, टेन माइनस नाइन या टेन प्लस माइनस नाइन बोलो बात एक ही है, तो ये वन आ रहा, तो बिल्कुल वन चाहिए था तो यही आ रहा। तो ऐसा इसके ये फैक्टर कर लिए मैंने। या अगर ये चीज़ समझ में नहीं आती है तो सिंपल सा तरीका मैं बताता हूं आपको, सिंपल सा टू इंटू फोर्टी फाइव करो, ठीक है, सिंपल सा। अगर ये चीज़ नहीं आती, वैसे आनी चाहिए, नाइन्थ में सीखी होगी आपने स्प्लिटिंग द, नहीं तो मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सिंपल एक तरीका बता रखा आपको कि कोई टेंशन मत लो, ठीक है। टू की इंटू फोर्टी फाइव से की, ठीक है जी आपने की, फोर्टी फाइव से नाइन्टी आ गया। अब नाइन्टी के ऐसे दो फैक्टर करो क्या कि माइनस करके, ये वाला साइन बताएगा कि माइनस करना है कि प्लस करना है। अगर ये प्लस होगा तो प्लस करना पड़ेगा, माइनस होगा तो माइनस की माइनस करके कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए, इसके आगे कुछ नहीं है मतलब वन आना चाहिए, ठीक है, धन्यवाद। तो आपने फैक्टर किए टेन इंटू नाइनटी के, टेन नाइन जा नाइनटी, और अगर टेन में से माइनस नाइन कर दे तो कितना आ गया, वन आ गया। देखिए वन आया कि नहीं आया, बस सिंपल। तो टेन और नाइन इसके क्या हो गए, दो फैक्टर हो गए। तो बस यहाँ पे इसको आप लिख दीजिए टू एन स्क्वायर माइनस, तो इस एन को क्या लिखेंगे आप, ब्रैकेट में लिख देता हूं, चलो टेन माइनस नाइन लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा, ten minus nine, ten minus nine, देखिए टेन माइनस नाइन तभी तो वन आएगा, ये वन, ठीक है, क्लियर है।
और एन एन चलता रहेगा, एन माइनस फोर्टी फाइव भी लिखते रहेंगे इक्वल टू जीरो। डन है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, सिंपल सी बात है, सॉल्व करना आपको, ठीक है। आपको अच्छी तरह से पता होगा कैसे करते हैं, ठीक है। चलिए, नहीं आता तो पूरा जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला चैप्टर आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो माइनस का अंदर ten n minus minus plus nine n minus का फोर्टी फाइव इक्वल टू जीरो। अब आपको अच्छी तरह पता है क्या होता है, दो दो के पेयर बनते हैं, जोड़े बनते हैं। इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, टू आ रहा है। देखिए टू और टू फाइव जा टेन, तो टू कॉमन, एन भी आ रहा है, क्या आ रहा है, एन। तो यहाँ टू वन जा टू, वन लिखने की जरूरत है नहीं, यहाँ एन स्क्वायर का एन बाहर है तो क्या बचा एन माइनस यहाँ टू फाइव जा टेन, ठीक है, एन बाहर है। धन्यवाद। अब यहाँ इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, इन दोनों में नाइन कॉमन है, नाइन अंदर यहाँ एन बचा माइनस नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। तो देखिए आपको कई बार बता रखा है मैंने कि चेक कैसे होगा कि जो इस ब्रैकेट में आता है वही इस वाले ब्रैकेट में आना चाहिए। अगर यहाँ एन माइनस फाइव है तो यहाँ भी एन माइनस फाइव ही होना चाहिए। अगर नहीं आ रहा तो समझो हमने या तो फैक्टर में कुछ गड़बड़ी कर रखी है या कहीं ना कहीं से हमने गलत करा हुआ है, ठीक है जी। तो ये हो गया इसके फैक्टर। धन्यवाद। तो एन माइनस फाइव क्या दोनों में कॉमन आ रहा है, एन माइनस फाइव दोनों में कॉमन, तो अगले में बचा two n plus nine, two n plus nine आपका बचा। यहाँ तक क्लियर है। अब एक बार आपको पता है n minus five equal to zero, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, कितने सॉल्यूशन आएंगे, दो सॉल्यूशन आएंगे। तो n minus five equal to zero करेंगे एंड दूसरे को क्या करेंगे, two n plus nine equal to zero. तो यहाँ से एन का वैल्यू सिंपली फाइव आ गया, डन है। यहाँ से करेंगे तो two n equal to minus का नाइन, उसके बाद टू कहाँ जाएगा, अपॉन में आ जाएगा, ठीक है, माइनस का नाइन अपॉन टू। अब एन, एन क्या होते हैं, नंबर ऑफ टर्म्स, और नंबर ऑफ टर्म्स कभी भी किस में नहीं हो सकते हैं, माइनस में या अपॉन में नहीं हो सकता। आपको कई बार बता रखा भाई, मैंने कहा कि कितनी उंगलियां, आप बोलोगे पांच उंगलियां हैं, देयर आर फाइव फिंगर्स, ठीक है। ऐसे नहीं बोलोगे कि सर माइनस नाइन है, माइनस फाइव है, माइनस फोर है। कोई भी जो नंबर ऑफ चीजें होती है वो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होती है, और कभी भी अपॉन में भी नहीं बोलोगे। ऐसे नहीं बोलोगे सर कि फाइव अपॉन टू उंगली है मेरी, नहीं बोलोगे आप ऐसे, ठीक है। हमेशा एन का वैल्यू एक कैसा नंबर आना चाहिए, नेचुरल नंबर आना चाहिए, सीधी सी बात है, ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर से हम बोलते हैं। क्लियर हो रही? तो आपका एन आ गया, यानी कि एक चीज आपकी आ गई। बस जो इसमें ये कैलकुलेशन करनी है आपको, ऊपर से देख लो एक बार दोबारा से, और आपको यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना है कि भाई 45 इंटू टू से करो 90 आएगा, एंड 45 इंटू टू नाइनटी, नाइनटी के ऐसे फैक्टर करो कि माइनस करके 1 आ जाए, तो 10 इंटू नाइन कर दो, 10 माइनस नाइन करेंगे तो 1 आ गया, माइनस कर लो 1 ही तो आएगा यहाँ, ठीक है। बस उसके बाद सॉल्व करना है। अभी काम खत्म नहीं हुआ क्योंकि अभी ए एन चाहिए। क्या चाहिए आपको, ए एन आपको चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं जी, हमको निकालना आता है ए एन, अच्छी तरीके से फॉर्मूला पता है। ये फॉर्मूला तो हम 5.2 एक्सरसाइज में रट चुके हैं, ठीक है, अच्छी तरीके से, बल्कि आ चुका है, रटने की जरूरत भी नहीं है।
एन। अब एन, एन की जगह क्या आ गया जी, फाइव, यानी कि एक्चुअली ये फिफ्थ टर्म आ रहा। कौन सा टर्म आ रहा है AP का, फिफ्थ टर्म, ठीक है। तो ए प्लस एन, एन की जगह आप रख दें एन, एन मतलब फाइव माइनस वन, तो एक्चुअली देखिए फोर डी आएगा, सीधी सी बात है। वैसे ए का वैल्यू मैंने रख देना चाहिए था लेकिन नहीं रखा तो कोई बात नहीं है, बाद में रख दीजिए, चलो ठीक है। ए, ए का वैल्यू क्या रखेंगे, ए का वैल्यू हमको गिवन है टू है, देखिए ए का वैल्यू टू रख दो, ठीक है, प्लस फाइव माइनस वन करेंगे फोर इंटू डी, डी का वैल्यू कितना है देखिए एट है, रख दो यहाँ पे, क्या प्रॉब्लम है, टू प्लस फोर एट जा, ठीक है, फोर एट जा थर्टी टू, और थर्टी टू में टू ऐड करोगे that is thirty four, this is fifth term आ गया एक तरह से, यानी कि ए एन, एन मतलब फाइव आ गया, एन का वैल्यू फाइव आ गया तो ए फाइव तो आ रहा। सो आप बोल सकते हो यहाँ पे क्या, आप ये बोलोगे कि हमारा जी एन का वैल्यू फाइव आया और ए एन, एन मतलब फाइव, ठीक है, थर्टी फोर आया। तो समझ में आ गया कैसे किया। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे, मैंने आपको इस वीडियो में केवल दो पार्ट बताए ताकि आपको बढ़िया तरीके से मैं समझा पाऊं, ठीक है, अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। कॉपी पेन निकालो और ऐसे ही इनको करते रहे, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। Thank you so much for watching this video.